BMD, EMD मा फिर ये करते शुरुआत इन ते करते फिर तो उनने ये सारी चीज नोट कर ली थी MD सागने दूसरी बैठेक थी उस टेम पर बार जाना पड़ गया सारी बात चीत होई वोने वले जी हम आपने एक दो दिन में सितना भी महरपा होगा करके कोशिस जाएं यानि की जो थर्मल मनेजमेंट या कया कर दी के यो इंपोसिबल आम ती से न कोशल पर कोण ही ले जान दे आज वो उस सटेज पर एक बार सरू होगी संग्ठन जब तक नहीं मनना गा जब तक या दरी नहीं नहीं कहोगी के आज या दरी ठाली प्रंतु इतना विश्वास आप पर भी संग्ठन पर भी राखियो के संग्ठन ऐसा कोई गल्थ काम नहीं करगा कि किसे गए मान समानने ठेश पोण चाबगा कोई भी फैसला होगा सब की सहमतित है सब के विचारत है सब कुछ त्या करके लिया जाओगा कोई भी फैसला अकेला नहीं होगा ये बात थी जो बैठक में एक प्रोसेस शरू होई उसके पारा में इस ते लावा जोड चाली आपके संग्ठन ने आपके पतादिकारियों ने चाहे उसमें उत्तर सेतर के प्रबारी पवन कुमार जी हो चाहे हमारे संग्ठन के बारतिय मजदूर संग के अधिक्स एंटी पीसी फरिदावाद से असोक कुमार जी चाहे वो हो चाहे आपके अधिक्स बाडू जी हो किसे भी पतादिकारियों जो अपनी ओरतव उसका है वो पूरी कोशिस करी अधिकारियां पर इतना दबाव था कि जो बैठक में मोजू थे आपके अधेक्स थे वो भी आपके परतीनी दियों ने पता है कि किसे भी अधिकारी के मुट कोई सबग नी था और याप कहने कि उनना एक बार भी मत नी करी जे संग्ठन ने नियू कह दिया नियों न्यू है तो किसे अधिकारी ना खड़या होगे न्यू को निकाया कि यू न्यू को नी जी न्यू है मल जो आपके तरक थे उस तरक पर वो बातचित करन पर बिल्कुल भी मले सहज नहीं दिखे वो सिरफ आप आपके तरक ले आना लाग रहे थे के तरक था कुछ नी बाड़ू जी ने सफस्ट कह दिया था आपने कोई तरक थे मतलब नी कोई करमचारियां थे मतलब नी किसे थे मतलब नी आपने मतलब है बड़ी बड़ी टैंची जोन सी मेजगा निच्छ को सिद्धी कुर्शी बाग ये बात आपके संखन ने अधिका घ्यक्तिविटी का टेंडर है जब pat अफरक अधिविटी का टेंडर है तो आपने यो लेटर कैसे निकाल दिया कि उस धरमल में अठारा स्वा दमी काम बड़ी जद दोड़ी मतलब नी चलावगे एएचपी ने देव चलावगे एक चार चलावगे ज़त आपका टेंडर वरक एक्टिविटी गए तो आपने मैन पावर सो करगे ये पंदरा सो आदम्यांगी जो फैमली आईटी कोसल में चटा दी इस वज़ेत आपने पता कितना नुक्सान है निवल्याजी कोई नुक्सान को नी या तो और याना सरकार की सिकीम थी के सब की पीपी आईडी अपलोड करनी है विल्याजी आमने भी बेर है सब की पीपी आईडी अपलोड करनी है प्रन्तु वो पीपी आईडी लोड सिरफ फूस पोर टलपा करनी थी जिस पर याना सरकार में या गोशना क करी थी के परिवार पहचान पत्तर में सब गा एक नाम हो कि यो किसान है तो यो किसान है यो मजदूर है तो मजदूर है जे यो करमचारी है तो करमचारी है परन्तु आपने इनके आईडी एच के आरन में अपलोड कर दी उस वज़े तक के नुक्सान हो गया फाइदा तो करन्ता आपका दूर है फाइदा गी बारा में तो आप सोच नहीं सकते क्यों नहीं सोच सकते परन्जी नहीं सपष्ट कया कि आप सिरफ ठेकेदारों की गुलामी करना जानते हैं आपको सिरफ पैसों से प्यार है आपको उन करमचारियों या आप कहो तो उन मजदूरों के बारे में कोई चिंता नहीं है अगर आप उनकी चिंता करते तो आप उनको कोसल में चटाते क्योंकि कोई कोसल पर्मानेंट नहीं है ना कोसल में कोई पर्मानेंट जोब आड़ा सिरफ इतना है कि जो ठेकेदार मजदूर यांगा सोचन करना लाग रही है वो सोचन बंद हो जागा परन्तु चलो आपने डाटा कौन चड़ाया आपने वो कोशल में कौन लिये परन्तु आपने जो यह फैमिली आइडी चड़ा दी इन ते उन करमचारियां केल केलात लागी है उस गभारा आप सोच भी कोन सब्सक्राइब नुबल्याजी ऐसा कुछ नहीं हमने किसी का कुछ बंद में किया संग्ठन पर कागच थे आपके साथ अंदेरा के दे पर ते कागच दिखाया गया के हो गया इनने फैमिली आइडी आपकी अपलोड कर दी वो लिख दे फैमिली आइडी आ संस्थान है या उसके तैत करने वाले हैं यानि कि गोर्मिंट के PCU के अंतरगत आते हैं आप उस संस्थान में कारिये करते हैं इसलिए आपका वेतन इतना है और वो वेतन दिखांदे किसे का राशन कारण कट गया किसे की मागी तन खाकटकी किसे का बापूगी तन खाकटक आपने शिरफ उन आत्मियां गे रोजगार नी छिन्या जो 39 दिन तरणा पर बेठे आप लोगों ने उनके राशन कारड कटवा दिये आप लोगों ने उन गरीब लोगों के माँ बापों भी तनखा कटवा दिये ये सारी बात होई तो जो उनके MD थे या डारेक्टर जो भी जो आपने अप्लोड कर दिया इस गामने जोईनिंग लेटर जो अर जोईनिंग लेगे उठागे ये बात थी जो बैठक में होई उसके बाद मैं पर्शियों आपने बेरा है के प्रदेश की बैठक होई थी उसमें जो फैसले लिए गए वो उसका काम में सरकार का केक रगी मारा काम था बात चित खातर बुलाए ये जायाए क्योंकि बात सुणागे जदे हमने निज भेरा पटगा ये कितने कागबदे और उन्ने भी नु भेरा पटगा कि ये कड़ा तक जास कए है काल भी हम उनने सपश्ट कह गया है पवन जी ने भी कहा कि आपने उना सोती हो कि यो आंदोलन खेटड़ी हम उनना नगर गया आमी भी तक की सवजेता से आम थे कि अधिकारी वारता खातर भुलान लाग रिये और वारता चालन लाग रिये अगर आपका यो एरवया रहा तो यो आंदोलन बारतिय मजदूर संगा होगा और बारतिय मजदूर संग का जुड़ा प्रतेक कारिये करता इस आंदोलन में सामिल होगा उसके बात में चई वो पीजडी बोल्ड हो चई कुछ होर हो जड़े भी कोई समस्या होगी उसकी जिम्मेवार HPGCL Management होगी पारतिय मजदूर संग का पदा दिकारी आपका फोन भी नियर्टा होगा जीतने समझोगता नहीं होगा तो साथियों इसी कड़ी में संग्धर ने फैसले लिये थे परशुतो उनमें तो एक फैसला यह हो है कि जो अपना पाणी पत्थर मल है आप लोगों की जागरुकता देखगे वो लोग भी जागरुक होए तो बैठक करके आए उनता है काल रात ने भी लगाता है साथे ग्यारा बारा बजे ता है आड़े बेठे दा मैं उनके फोन पर फोन आओ जे इव सबेरे पहले फेर शरू होगे इव उनके लेटर त्यार करन लाग रहे है आज उनका लेटर दे जाए अगर सरकार अगले एक दो दिन में बात सित करन के मुड में ना आई तो अगले दो दिन में पाणी पत्थर मल दी आपके समर्धन में दाना पाओगा उन साथिया ने भी कोशल में सामिल होना है उसके बाद में अगला फैसला के लिया गया वो फैसला आप पर डिपेंड करागा कि आप उस पर कितने खरे उतरोगी अगला फैसला लिया गया कि आमाड़ आज 29 दिन बिलकुल स्यांती पिरिये 30 दिन बिलकुल स्यांती पिरिये तरिकाते बेठेया इस टेंट मा आजया हाँ भग जया हाँ किसे न मारी अल चलगा कोई पता नहीं मीडिया आगे भी फोन हो है कि आप कुछ नया नहीं करते तो हमने एक नया कदम उठाया नया करण का कुछ परियास करया वो फैसला के है कि आज नोटिस दे दिया जाओगा जिला इसार जिला यमुना नगर जिला पाणिपत के उपाय त्यानिकी डीसी को कि आप इस जिले के मालिक हो आपके जिले में इस इस योजना को लेकर पिछले तीस दिन से करमचारी दरने पर है प्रंतून करमचारियों की कोई सुनुआई नहीं हो रही आप इस जिले के मालिकों आप से अमनिवेदन करते हैं कि आप मदेस्ता करते हुए सरकार से वार्ता करें अन्य थाई सांदोलन का रुख बदला जाएगा जिसकी जिम्यवारी पूरी की पूरी जिला परसाशन और सरकार की होगी आज यो नोटिस जाओगा उसके बाद में के फैसला लिया गया है कि तीस महीन जितने भी करमचारी आड़े है सारे करमचारी वो पलस में जो भी जितने लियासक है आपका चाचा भाई भतीजा कोई भी पृवार गास दश्य या काम गे लोग जितने भी आसक है उतने जादा तीस महीन नोब जे इकठे होगे इस खेतर दरना पै आड़े ते मोटर साइकल लेगे इसार की तरब मोटर साइकल यातरा निकाड़ी जाएगी वो यातरा खेतर धरमल से करांती मान पारक इसार में जाएगी फुवारा चोक पै और वहाँ पैं सारे मोटर साइकल खड़े करके वहाँ पैं आपके इसार चींद उन जिलों की ड्यूटी लगाई गई है वो साथी भी आपको इसार चींद भीवानी फतेवाद के साथी यहाँ वो अलग अलग धरमलों पे ड्यूटी लगाई गई है वो साथी भी पारक में पहुंचेंगे हम सभी इकठे होकर करांती मान पारक से DC कारियल्य तक पैदल मारच निकालेगे और वहाँ पे उपायुक्त मोच्या को हमारी समस्या के बारे में अवगत करवाया जाएगा और ये काया जाएगा कि उपायुक्त के नाते आप इस जिले के मालिक हो हमारी समस्या का समाधान करवाओ नहीं तो अगर आपके जिले में किसी भी परकार की कोई कानून वेवस्ता भी गड़ती है या किसी अन्य परकार की कोई गटना होती है तो उसकी जिम्मेवार आप हो गए संग्ठन ही होगा जो साथियो पानिपत के साथी संग्ठन बिठाने का काम करेगा वो बैठ जाएंगे बाकी त्यारी भी संग्ठन अपने सतर पर सारी करन लग रहे है मेरा आपते निवेतन है दो दिन कया था दो दिन कया था अपने संख्या राखी पूरी परन्तु फेर पचले तीन दिन ते पानसो साथे पानसो छेसो इस्ट उपर आदमी गंजानला अगरे विजिश्ट्राण